हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में CLASS 6 Exercise नंबर 10.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के फोर पार्ट सॉल्व करेंगे। इसमें हमें टोटल सिक्स दे रखे हैं ए बी सी डी, लेकिन हम first four A B C D तक सॉल्व करेंगे, सिक्स दे रखे हैं एफ तक। ओके, सो इसमें देखिए फर्स्ट पार्ट में आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, इसमें हमें फाइंड करना है इसका perimeter. अब perimeter क्या होता है? perimeter होती है sum of its all sides, जितनी भी इसकी साइड्स हैं उनका सभी का सम। तो आपको जो डायग्राम दिखाई दे रहा है उसमें हम पहले इसमें कर लेते हैं नेमिंग। इसको मान लिया हमने A B C and D, तो एक A B C D diagram है, वैसे क्वाड्रिलेटरल है लेकिन हम ये बोल सकते हैं कि ए बी सी डी एक डायग्राम है और इसमें आपको साइड्स दे रखी है। तो हम क्या फाइंड करेंगे सबसे पहले, इसमें हमें फाइंड करना है perimeter, तो हम निकालेंगे इनकी कि साइड्स का सम कितना है। तो first part perimeter is equals to sum of its all sides, sum of its all sides, और इसकी साइड्स कौन-कौन सी हैं, जो हमने नेम लिख लिया हम वो यूज कर सकते हैं, A B plus B C plus C D and plus D A. तो ये हैं हमारी इसमें sides A B, B C, C D and D A. A B कितना है four four centimetre, B C five centimetre, C D one centimetre and D A two centimetre. तो अभी इन सभी का सम कितना हो गया, five plus four nine, nine and one ten, ten and two twelve. तो ये हो गया हमारे पास ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो ये हो गया फर्स्ट का आंसर, फर्स्ट पार्ट का। नेक्स्ट पार्ट इसका भी देखिए सेम, आपको इसमें भी perimeter फाइंड करना है। आपको एक डायग्राम दे रखा है तो अगेन नेमिंग कर लेते हैं ए बी सी डी, ये नेमिंग कर लिया हमने। सेम लिखेंगे perimeter is equals to, and perimeter किसी का भी हो हम यही बोलते हैं कि sum of all sides. Okay, लेकिन ऑफकोर्स जो बाउंड्री है उसका, उसका मेजरमेंट होता है perimeter. तो ये हो गया sum of all sides, all sides and again sides कौन कौन सी हैं इसमें, सेम नेम लिखा है हमने तो सेम कर लेंगे हम, A B plus B C plus C D plus D A, ये होंगे इसकी सभी साइड्स। ए, ए बी कितना है थर्टी फाइव सेंटीमीटर, B C 40 centimetre, C D 35 centimetre and D A 23 centimetre. और इन सभी का ऐड हो जाएगा इसका perimeter. इन सभी का ऐड कितना होगा, 35, 40 कितना हुआ 75, एंड 75 में अभी ऐड कर लीजिए 35, कितना हो जाएगा 5 5 10, 7 एंड 3 10 एंड 1 11, एंड अभी तो इसमें 23 और ऐड करना है तो 110 में 23 और ऐड कर दीजिए, 331, तो कितना आ गया हमारे पास 133 सेंटीमीटर। तो एक बार खुद से ऐड करके देखिए क्या हमने ऐड सही लिखा है, तो सही लिखा है तो इसका आंसर हो जाएगा 133 सेंटीमीटर। इसके बाकी दो पार्ट्स सी एंड डी, तो same A B C D, A B C D हमने लिख लिया इनका। तो जो सी पार्ट है उसका अगर हम perimeter निकालेंगे जो आपको डायग्राम दे रखा है, तो again same sum of, sum of its all sides, its all sides या फिर सम ऑफ ऑल साइड्स, आप इतना भी लिख दीजिए। तो कितना हो गया, A B plus B C plus C D and plus A D. ये हो गया हमारे पास क्या, sum of its all sides. और इनका मेजरमेंट कितना कितना दे रखा है, ए बी देखिए डायग्राम में कितना है, सी पार्ट में 15, बी सी कितना है 15, सी डी कितना है 15 एंड डी ए कितना है 15। तो सभी को ऐड करने के बाद कितना आंसर होगा, और ये सभी सेंटीमीटर में है तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर में। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए ऐड करके कितना आया है। ठीक है, 15 15 15 15 4 टाइम्स ऐड करना है, इसका आंसर आप बता दीजिए। अब इसका लास्ट पार्ट डी जो इस क्वेश्चन में कर रहे हैं, इस वीडियो में कर रहे हैं, बाकी इसका भी दो पार्ट्स और रहते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो इसमें perimeter क्या हो जाएगा, perimeter formula will be same, लेकिन अभी हमने नेम नहीं लिखा तो हम नेम लिख लेते हैं A B C D E. इसमें देखो ई तक आया है, एक्स्ट्रा है, और इसको हम क्या बोलते हैं, पेंटागन। ओके, 4 के लिए क्वाड्रिलेटरल, 5 के लिए पेंटागन। आपको नाम लिखने का जरूरत नहीं है लेकिन पता होना चाहिए। तो perimeter इसका सेम सम हो जाएगा, sum of its all sides, एक लाइन हो जाएगा। उसके बाद next A B plus B C plus C D plus D A D E and plus E A, और सभी का कितना हो जाएगा, ए बी कितना है देखिए 4, B C 4, C D 4, D E ये भी 4 और ई ए ये भी 4, सभी 4 4 दे रखे हैं। तो कितना हो गया, 4 and 4 8, 4 12, 4 16 plus 4 20 centimetre. तो इस वीडियो में हमने कर लिया 4 पार्ट्स और सभी का सेम था, sum of all its side. बाकी दो पार्ट्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.